हे गाइस, अगेन सभी का welcome है YET की Editorial क्लास में। पार्लियामेंट की नई बिल्डिंग बनने वाली है नई दिल्ली में हजारों करोड़ रुपए की लागत से। उसी बिल्डिंग के ऊपर हमारा सुबह का फर्स्ट Editorial बेस्ड है। बहुत ही कंट्रोवर्शियल मामला है और Editorial भी अपने आप में बहुत चैलेंजिंग वे में लिखा हुआ है। आप इसको पढ़ेंगे, बहुत सारी चीज़ें आपको शायद समझ में ना आए। कोशिश करेंगे अपने उसी अंदाज में इसको पढ़ें। ग्रामर भी साथ में लूँगा, वोकैब भी साथ में लूँगा और ट्रांसलेशन भी साथ में लूँगा। तीनों चीज़ों को साथ में लेके चलना है और इस क्विज के ऊपर करना है आपको अप्लाई। सारा Editorial का सारे ग्रामर रूल्स, सारी की सारी वोकैबुलरी इस जो है ना क्विज के अंदर आपकी जो है समराइज हो गई। सब लोग इसको कोशिश करें, वीडियो के लास्ट में लाइव सॉल्यूशन करवाऊंगा। शुरू करें अपनी क्लास को। फोकस देना, छः से आठ घंटे की लर्निंग लोगे अगले तीस मिनट में, चालीस मिनट में, अगर आपने फोकस दिया। चलो आओ कुछ नया सीखते हैं। कह रहा फ्रेश विस्टा। सबसे पहले समझो विस्टा क्या होता है। अगर आप सेंटर के उस प्लान की बात करें जो नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग बनाने का है, उसका नाम है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट। तो एक तो विस्टा का मतलब हो गया उस प्रोजेक्ट की बात अपने कर रहे हैं जहां पे नई पार्लियामेंट बनेगी। लेकिन विस्टा एज ए नाउन इसका मतलब होता है नज़ारा, है ना। सीन बोल दो, ऑप्टिक्स बोल दो, पेनोरमा बोल दो, साइट बोल दो, परसेप्शन बोल दो, नजरिया बोल दो, नज़ारा बोल दो, ये सब के सब नज़ारे के सिनोनिम है। तो अपने दो चीज़ें यहाँ पे ये जो है ना आपको जो है हाईलाइट करके बता रहा है। पहली है फ्रेश विस्टा, कह रहा है कि एक नया विस्टा प्रोजेक्ट सेंटर लेकर क्या है। दूसरा कह रहा है फ्रेश विस्टा, कह रहा है एक नए नजरिए से इस प्रोजेक्ट को हमें देखना चाहिए, इसके लिए नजरिए को बदलना पड़ेगा। समझ गए ना। तो विस्टा का मतलब यहाँ पे नज़ारा भी हो सकता है। अब एक चीज़ का ध्यान देना, ये सारे सिनोनिम आपने देख लिए, शायद आपने इनको ध्यान नहीं दिया हो। इसमें ये परसेप्शन, पेनोरमा और ऑप्टिक्स तीनों ही बहुत अच्छे वाले वर्ड्स हैं। इनकी खासियत बताता हूँ आपको मैं। ऑप्टिक्स के आगे से आप एस निकाल दोगे ना तो ये ऑप्टिक एक एडजेक्टिव बन जाएगा, इसका मतलब नज़ारा नहीं बचेगा। अगर नज़ारे के लिए यूज करना है, साइड के लिए यूज करना है, तो ऑप्टिक के आगे हमेशा एस लगेगा, ठीक है ना। चलो, कह रहा बात कर रहा है ऑन न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग, हम बात कर रहे हैं पार्लियामेंट के नए बिल्डिंग की। अब देखो क्या बात करना चाह रहा है, मालूम चलेगा इसके टाइटल पैराग्राफ से, ध्यान से देखते हैं। कह रहा है a new parliament building will be celebratory if all have access to health and prosperity. कह रहे एक नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग है ना, will be, वो होगी, will be. अच्छा क्या होगी भाई, सेलिब्रेटरी होगी। सेलिब्रेटरी का मतलब है सेलिब्रेशन करने लायक, है ना, जो जश्न मनाने लायक। कह रहे एक नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग वास्तव में जश्न मनाने लायक होगी, उसको सेलिब्रेट करने के जो वो लायक होगी, अगर इफ सबके पास एक्सेस हो, सबके पास पहुंच हो, उपलब्धता हो, एक तो हेल्थ केयर की और दूसरी प्रोस्पेरिटी की। अगर सबको आपने हेल्थ का पहुंच दे दिया, एक्सेस दे दिया, सबके पास नौकरी व्यापार आ गए, वेल्थ आ गई, कह रहे अगर ऐसा हो ना तभी इस बिल्डिंग को देख करके मजा आएगा, अदरवाइज आप इस बिल्डिंग को बना लो, इसमें मजा किसी को नहीं आ रहा। समझ गए? आज जो सेंटेंस पे देखने वाली चीजें देखो, इस सेंटेंस के सब्जेक्ट था न्यू पार्लियामेंट्री बिल्डिंग, वर्ब थी विल बी। फिर दूसरा सब्जेक्ट आया इफ कंजंक्शन के बाद में ऑल नाम का, उसकी वर्ब थी हैव। सब्जेक्ट वर्ब आपके सामने एक्वा ब्लू और पिंक कलर में मार्क्ड है। ये इसलिए मार्क किया है क्योंकि ये आपकी सबसे पहली सीढ़ी है किसी भी सेंटेंस को समझने की। सब्जेक्ट वो पकड़ते हो ना, उसके बाद आपकी कैलकुलेशन शुरू होती है सेंटेंस का मीनिंग क्या होगा। तो ये सारा काम आपको मेरे साथ करना है। मैंने सब्जेक्ट वर्ब को मार्क कर रखा है हर सेंटेंस का, ध्यान से इसको देखना। अब दूसरी चीज देखने वाली, मैं यहाँ पे पोज लूंगा 10 सेकंड का। आप लोग मुझे बताएंगे ये सेंटेंस में कौन सा कंडीशनल लगा हुआ है। 10 सेकंड का पोज ले रहा हूं, सब लोग मुझे बताएं ये सेंटेंस कौन से कंडीशनल का एग्जाम्पल है। चलो, this is your first conditional. अगर सबके पास एक्सेस हो तो पार्लियामेंट बिल्डिंग सेलिब्रेटरी हो जाएगी, अगर ऐसा हो तो ऐसा हो जाएगा। इफ प्लस में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस और दूसरे क्लोज में रिजल्ट वाले क्लोज में फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस। समझ गए ना? तो ये फर्स्ट कंडीशनल का एग्जांपल है। बार बार आपकी कंडीशनल जो है ना मैं दुरुस्त करवाता हूं ताकि जो आपने सीखा है वो भूलो नहीं, है ना। अब आ जाओ सेंटेंस में एक छोटा सा ग्रामर रूल अपने देखेंगे। आप मुझे एक बात बताओ, इन दोनों सेंटेंस को अगर मैं सही करना चाहूं तो मैं कैसे सही करूंगा? सब लोग कोशिश करेंगे, दोनों सेंटेंस को मैं सही करना चाहूं तो मैं कैसे सही करूंगा? पहले आप कोशिश करो, फिर मैं रूल बताता हूं आपको ताकि याद भी रहे आपको। चलो अब देखो रूल क्या है। एक्सेस जो है ना, एक्सेस अपने बाद में हमेशा टू लेता है। एक्सेस क्या लेता है अपने बाद में? हमेशा टू। लेकिन एक्सेस नाउन फॉर्म में ही ऐसा करेगा, वर्ब फॉर्म में इसके आगे टू लगाने की जरूरत नहीं है। इस सेंटेंस को देखो, she doesn't have access for या टू द क्वालिटी एजुकेशन. उसके पास एक्सेस नहीं है। एक्सेस का मतलब होता है पहुंच, है ना, उपलब्धता। उसके पास पहुंच नहीं है क्वालिटी एजुकेशन की, है ना, क्वालिटी एजुकेशन की पहुंच उसके पास नहीं है। यहां पे सब्जेक्ट है शी, वर्ब है डज नॉट हैव, एक्सेस है इस वर्ब का ऑब्जेक्ट जो कि एक नाउन होता है। इस केस में यहाँ पे फोर का काम नहीं है, इसको निकाल दो, टू आपका आंसर है। She does not have access to the quality education. अब ध्यान से समझना अगले वाले सेंटेंस को। अगर आपने रट्टा मार लिया और एक्सेस के बाद में टू का रट्टा मार के लिखा है तो सेंटेंस गलत हो जाएगा अगला वाला। देखो, शी कैंट एक्सेस फोर या टू जो भी लगाओगे, quality education as she is very poor. वो एक्सेस नहीं कर सकती है क्वालिटी एजुकेशन को क्योंकि वो बड़ी गरीब है। ध्यान दोगे ना, यहाँ पे शी सब्जेक्ट है, कैंट एक्सेस आपकी वर्ब है, यहाँ पे डज नॉट हैव आपकी वर्ब थी, एक्सेस इस वर्ब का ऑब्जेक्ट था, लेकिन यहाँ पे कैंट एक्सेस आपकी पहुंच जो है ना वर्ब है। यहाँ पे एक्सेस का मतलब है किसी चीज की तरफ पहुंचना, वो नहीं पहुंच सकती है क्वालिटी एजुकेशन तक क्योंकि वो बहुत बड़ी जो है गरीब है। अगर ये मेरे भाई वर्ब है ना तो ना फोर का चक्कर है ना टू का चक्कर है, दोनों को निकाल दो। एक्सेस एक ट्रांजिटिव वर्ब है, हमेशा अपना ऑब्जेक्ट लेगी बिना प्रीपोजिशन के। तो she can't access quality education as she is very poor. चलो आगे बढ़ेंगे। आजकल के क्वेश्चंस इसी तरीके से आ रहे हैं जिसमें आपको गुमराह किया जाए, कंफ्यूज किया जाए। एक्सेस के अगर आप रट्टे मार के जाओगे तो यहाँ पे क्वेश्चन गलत हो गया है ना। ध्यान दें, पार्ट ऑफ स्पीच के ऊपर जाएं, कौन सब्जेक्ट कौन वर्ब कौन ऑब्जेक्ट, आपकी जिंदगी आसान हो जाएगी, है ना। अब मेरा आपसे एक और चीज है, ये सेंटेंस को आप सब लोग सही करेंगे। The access four year two cheap capital has given the company access four year to a huge market. कहाँ पे फोर आएगा, कहाँ पे टू आएगा, कहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा, सब लोग अभी अटेम्प्ट करें, वीडियो के लास्ट में आपको करवाता हूँ। आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले अगर आप बेसिक लेवल से इंग्लिश को सीखना चाहते हैं, आपको ये सब एडिटोरियल समझ में नहीं आ रहा है, है ना, कैसे इसको पढ़ा जाए, तो आपको बेसिक लेवल से ही शुरू करना है। शर्म ना करें, चैनल के होम पेज पे इस प्लेलिस्ट को जो है आज से चलाना शुरू करें। इस प्लेलिस्ट का नाम है complete English grammar for all competitive exams. Home page पे रखिए। इन वीडियोस को जब आप चला लेंगे ना, दो से तीन वीक में पूरा कर लेंगे, तीस वीडियोस हैं आधे आधे घंटे की, उसके बाद ये बेसिक स्ट्रक्चर आपको समझ में आएगी, कौन सब्जेक्ट कौन वर्ब है ना, कौन ऑब्जेक्ट, कैसे आपको ग्रामर को अप्लाई करना है। जरूरी आज से शुरू करें, आपका पचास परसेंट स्ट्रगल कम हो जाएगा इस प्लेलिस्ट को पूरा करने के बाद। इसी के नीचे आपको मिलेंगी मेंबर स्पेशल वीडियोस, जिनके अंदर मैं आपको बताता हूँ बैंक एसएससी में पेपर को कैसे सॉल्व करना है। आप इन वीडियोस के लिए मुझे ज्वाइन कर सकते हैं एज अ मेंबर। आपको मिलेगा फुल पेपर सोल्यूशन बैंक्स का, एसएससी का, और भी क्लोज टेस्ट, पीक्यूआरएस है ना, हर तरह के क्वेश्चंस को अप्रोच मिलेगा कैसे करना है। मेंबर बनने के लिए ज्वाइन बटन पे प्रेस करें, ऊपर जाकर के अपना कंट्रीब्यूशन दें। इस वीडियो को प्ले करेंगे तो आपको बताया जाएगा क्या मिलता है। चलिए शुरू करते हैं, आ जाओ। अब समरी ले लें इसकी। समरी ये है, देखो नई बिल्डिंग तो बन रही है पार्लियामेंट की, जो कि हमारे लिए गर्व की बात है, प्राउड की बात है, है ना। हमारे देश की पार्लियामेंट जो है एक नई पार्लियामेंट बनेगी। लेकिन अपना एडिटोरियल क्या कह रहा है, इसकी टाइमिंग बहुत गलत है। टाइमिंग इतनी गलत है, देश में अभी भूखे मर रहे हैं लोग, है ना, हेल्थ केयर हमारे पास है नहीं, वैक्सीन का कुछ अता पता नहीं है, लोगों की नौकरियां चली गई हैं, है ना, हर तरफ अंध-, अंधियारा और अंधकार फैला हुआ है। उस बीच में जो ये बिल्डिंग की चकाचौंध है ना, वो आम आदमी के रास नहीं आने वाली। इसी वजह से इस बिल्डिंग के ऊपर केस भी लग गए हैं, इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट भी इस बिल्डिंग के मामले में शामिल हो गया। तो अपना एडिटोरियल यही कह रहा है कि यार और रुक जाते थोड़े दिन, है ना, सबके मन की खुशी होती तब आपकी खुशी हम मानते, अभी तो सिर्फ आपकी खुशी है, पब्लिक की कोई खुशी नहीं है इस बिल्डिंग को लेकर के। समझ गए ना। आज की टोन है पॉपुलिस्ट। जब जब ऐसी बात हो जो आपके और मेरे मन को अच्छी लगे, जो जनता के मन की आवाज हो, उस एडिटोरियल की टोन होती है पॉपुलिस्ट, है ना, लोगों की पॉपुलिस्ट टोन की बात करता है। शुरू करें, ध्यान से देखना आप।
कह रहा laying the foundation for a new parliament building for India should be a celebratory occasion, one that every citizen would proudly claim as another edifice of a thriving democracy. देखो भारी भारी वर्ड्स हैं पर बिल्कुल टुच्चा सा Editorial है, अगर वर्ड्स पकड़ोगे तो समझ में आ जाएगा, ध्यान से देखना। कह रहा ले करना फाउंडेशन को, ले करना मतलब बिछाना, कह रहा फाउंडेशन को, आधार को बिछाना, नींव को जो बिछाने का काम है ना, ले द फाउंडेशन करने का काम है, और किसका, नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग का। अच्छा किसके लिए, फॉर इंडिया, हमारे देश के लिए। कह रहे ये जो लेइंग द फाउंडेशन है ना, ये शुड भी होना चाहिए एक सेलिब्रेटरी ओकेजन, ये एक ऐसा मौका होना चाहिए जो सेलिब्रेशन के लायक हो, है ना, जश्न का माहौल होना चाहिए इस मौके पे। कह रहे वो वाला ओकेजन वन, वो वाला ओकेजन है जिसपे हर इंडियन को प्राउड फील करना चाहिए, every Indian citizen would proudly claim, है ना, जिसको हर सिटीजन प्राउडली ऐसा दावा करे, क्लेम करे, और कैसा दावा करे, एक और एडिफिस की तरह, एक और ढांचे की तरह जो है एक फलती फूलती डेमोक्रेसी का, थ्राइविंग गणतंत्र का। सेंटेंस रिपीट कर रहा हूं, वर्ड्स बड़े हैं, ध्यान से समझो, सिंपल है। कह रहे ले करने का काम है जो फाउंडेशन को, नींव को रखने का जो काम है नई बिल्डिंग का हमारे देश के लिए, वो होना चाहिए एक जश्न का मौका, एक ऐसा मौका जिसपे हर सिटीजन, हर भारतवासी जिसको दावा करे, और कैसे दावा करे, एक एडिफिस की तरह, एक इमारत की तरह, एक ढांचे की तरह, एक फलती फूलती डेमोक्रेसी के। हम सबको इस बिल्डिंग को देख करके लगना चाहिए कि देखो डेमोक्रेसी कितनी फल फूल रही है, इंडिया इतनी बड़ी नई बिल्डिंग बना रहा है पार्लियामेंट की। समझ गए? अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाली चीजें। सब्जेक्ट वो पकड़ना इसलिए जरूरी है क्योंकि लेइंग की वर्ब है शुड बी। अगर तुम्हें जीरेंट नहीं पता है, अगर तुम्हें पार्टिसिपल नहीं पता है, अगर सब्जेक्ट नहीं पता है, वर्ब नहीं पता है ना, इतने से इतने में तुम खो जाओगे कौन सब्जेक्ट है कौन वर्ब है। मतलब तब तक नहीं निकाल सकते सेंटेंस का जब तक तुम्हें सब्जेक्ट वर्ब ना पता हो। तो लेइंग आपका सब्जेक्ट है जो कि एक जीरेंट है, शुड भी आपकी वर्ब है। एवरी सिटीजन है सब्जेक्ट नंबर दो और वुड प्राउडली क्लेम उसकी वर्ब है। सेंटेंस में वर्ड्स देखना, एडिफिस, इसको एडिफाइस लिखा जाता है पर बोला जाता है एडिफिस। इसका मतलब होता है ढांचा, स्ट्रक्चर, बिल्डिंग या फ्रेमवर्क, है ना, एडिफिस। थ्राइविंग वो चीज होती है जो फल फूल रही हो, इसके लिए अपने पास बहुत अच्छे से वर्ड्स हैं, ग्रोइंग, डेवलपिंग, प्रॉस्परिंग और मशरूमिंग। चारों का मतलब है फलने फूलने वाली कोई चीज जो आगे से आगे बढ़ रही हो। ये मशरूमिंग और प्रॉस्परिंग वर्ड को देख लेना ना, फलने फूलने वाला। कह रहा है it is an opportunity for accord reflecting a pluralistic progressive ethos. Word देखो कैसे अजीब अजीब आए हैं ना, सिंपल सा सेंटेंस है। कह रहे ये एक मौका है, अपॉर्चुनिटी है अकॉर्ड का। अकॉर्ड का मतलब होता है सहमति, है ना, सबकी यूनानिमिटी, सबके बीच में सौहार्द, है ना। कह रहे ये एक एकता का मौका है, अकॉर्ड का मौका है।
और कैसा मौका है जो रिफ्लेक्ट करते हुए है उस प्लूरलिस्टिक प्रोग्रेसिव एथोस को। एथोस का मतलब होता है हमारा माइंडसेट, हमारा सोचने विचारने का तरीका, है ना। आइडियोलॉजी बोल दो, वैल्यू बोल दो, हमारी फिलोसफी बोल दो। और प्लूरलिस्टिक हर वो चीज़ है जो हमारी वैरायटी को बताए, हमारी विविधता को, डाइवर्सिटी को बताए, है ना। तो कह रहे हैं ये एक मौका है किस चीज़ के लिए, सबकी एकता को दिखाने के लिए और रिफ्लेक्ट करने के लिए हमारे आपसी प्रोग्रेसिव एथोस को, जो कि बहुत प्लूरलिस्टिक हैं, जिसमें हर तरह के लोग हैं, हर रीजन, हर जो है स्टेट के लोग हैं। एथोस का मतलब देख लेना सारे वर्ड्स सिनोनिम वाले, माइंडसेट बोल दो, आइडियोलॉजी बोल दो, प्लूरलिस्टिक जिसके जिसके अंदर बहुत चीज़ें डाइवर्स हो ना, वैरायटी हो। चलो आगे बढ़े, बस वर्ड्स ही खतरनाक है, बाकी कुछ नहीं है इसमें। कह रहा yet the ceremony is now poised to take place under the shadow of litigation with the Supreme Court allowing the event to be held but temporarily restraining the central government from making site alterations in the form of additions and demolition of structures and continued removal of trees. कह रहे येट फिर भी जो ये सेरेमनी है अब वो है पोइज्ड। पोइज्ड का मतलब होता है तैयार, एकदम पोजीशन के ऊपर। इस वर्ड को मैं अभी तोड़ूंगा, अभी रुक जाओ, है ना। कह रहे फिर भी ये जश्न का मौका, ये सेरेमनी अभी तैयार है, पोइज्ड है, ये टेक प्लेस करेगी, ये अकर होगी, ये अपनी जगह लेगी। और कब? अंडर नीचे उस छाया के जो है लिटिगेशन की। लिटिगेशन होता है कोर्ट केस, है ना। कह रहे फिर भी इतने गर्व की बात होने के बाद भी ये जो सेरेमनी है ना, कोर्ट केस की छाया के नीचे टेक प्लेस होगी, कोर्ट केस के नीचे ये काम होगा सारा का सारा। अच्छा ये कैसे हो रहा है भाई ये काम? के साथ ही, विद के साथ ही, सुप्रीम कोर्ट के अलाउ करने के साथ ही। और किसको भाई? इस इवेंट को। अच्छा किस चीज के लिए अलाउ किया जा रहा है? कि इसको हेल्ड किया जाए, रखा जाए। और कैसे? लेकिन टेम्परेरीली रिस्ट्रेन करते हुए, लेकिन थोड़े वक्त के लिए रोकते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट को किसी भी काम को मेक करने के लिए। अब वो काम कौन सा है? पहला साइट को ऑल्टर करने का, साइट में बदलाव करने का। और कैसे? In the form of additions and demolition, addition और डिमोलिशन की फॉर्म में। आप ना तो कुछ बन, नया बनाओगे, ना कुछ डिमोलिशन करोगे। जो प्लान आपने बनाया है आपके कारीगर ने, आर्किटेक्ट ने, बस वही करना आपको, है ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि कर लो इस इवेंट को, लेकिन आपको हम टेम्परेरीली रोक रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट को, ना तो कोई नई चीज इसमें जोड़ोगे नक्शे में और ना कोई चीज को आप डिमोलिश करोगे, है ना। Demolition of structures and continued removals of trees, और जो है आप आगे रिमूव भी नहीं करोगे ट्रीज को, पेड़ों को काटना बंद करो, समझ गए। तो ऐसे इस पे कोर्ट केस लगे हुए हैं। कोर्ट केस लगाने वालों ने ये बोला है कि ये क्यों बना रहे हैं बिल्डिंग, हम तो भूखे मर रहे हैं, हमारे पास तो नौकरियां नहीं है, ये क्यों हजारों करोड़ की बिल्डिंग बना रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कोई बात नहीं, बना लो, लेकिन अब जो नक्शा वक्शा बन गया उसी पे चलना है और पेड़ वेड़ काटने बंद करो, पेड़ क्यों काट रहे हो बिल्डिंग बनाने के लिए, समझ गए। अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाले वर्ड्स।
ऑल्ट्रेशन मतलब चेंज, मॉडिफिकेशन, एडजस्टमेंट। लिटिगेशन होता है कोर्ट केस, इसको लॉ सूट भी बोलते हैं। ये वर्ड जो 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 आपको दिखे ना ऐसा बोल्ड में, समझ लेना वो अच्छा वर्ड है। लॉ सूट मतलब कोर्ट केस। अब देखो पोइज का मतलब क्या होता है। देखो पोइज एक रूट है, मैंने खबरी भी करवाया था, इसका मतलब होता है balance. When you are poised आप इन बैलेंस होते हैं। इन बैलेंस होने का मतलब क्या है? पोजीशन में है, एकदम तैयार है। जब भी किसी काम को करने के लिए आप पोइज्ड होंगे ना, आप पूरे संतुलन में हैं, उस काम को करने के लिए पूरे रेडी हैं, है ना। इसी तरह से ये सेरेमनी भी संतुलन में है, तैयार है, इन बैलेंस है कि ये टेक प्लेस होगी under the shadow of litigation. समझ गए ना। तो पोइज वर्ब से आप इसको जोड़ के रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे करें the new building which is part of the Narendra Modi government's ambitious plan to modify the central vista skyline of Lutyens Delhi will cost an estimated 971 crore and be able to accommodate a much larger number of MPs, triple eight in Lok Sabha and three eighty four in Rajya Sabha. कह रहे ये जो नई बिल्डिंग है ना, जो कि एक हिस्सा है नरेंद्र मोदी की सरकार के उस महत्वाकांक्षी प्लान का, एम्बिशियस प्लान का। अच्छा, प्लान किस चीज़ का भाई? मॉडिफाई करने का, ऑल्टर करने का, चेंज करने का सेंट्रल विस्टा स्काईलाइन को लुटियंस दिल्ली की। लुटियंस दिल्ली का मतलब क्या है? वो दिल्ली जो अंग्रेजों ने बसाई थी। मैं इसकी हिस्ट्री आपको बता दूंगा, ऐसा समझ लो लुटियंस दिल्ली का मतलब है अंग्रेजों के द्वारा बसाई गई दिल्ली। तो कह रहे नई बिल्डिंग जो है ना, जो कि एक मोदी गवर्नमेंट के महत्वाकांक्षी प्लान का हिस्सा है, और वो प्लान है बदल देने का सेंट्रल विस्टा स्काईलाइंस को अंग्रेजों की बसाई हुई दिल्ली के। कह रहे ये जो बिल्डिंग है ना, अब इसकी वो भाई विल कॉस्ट, ये कॉस्ट करेगी, इसकी कीमत होगी लगभग 971 करोड़। और यही बिल्डिंग, यही बिल्डिंग विल बी एबल, ये एबल होगी अकोमोडेट करने में, एडजस्ट करने में बहुत बड़े नंबर ऑफ एमपीज को, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को, इधर इतने और उधर उतने, समझ गए ना। तो ज़्यादा स्पेस होगा, ज़्यादा बड़े तरीके से बिल्डिंग को बनाया जाएगा। अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें। विच की वर्ब है इज, आप समझ गए। न्यू बिल्डिंग की वर्ब है विल कॉस्ट, और इसकी दूसरी वर्ब है विल बी एबल। अब आप बोलो सर विल तो लगा नहीं हुआ, अरे यार यहाँ लग गया ना, हेल्पिंग वर्ब है ना, दूसरी बार एंड के बाद हेल्पिंग वर्ब को रिपीट करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे विल हेल्पिंग वर्ब थी, कॉस्ट मेन वर्ब थी, यहाँ पे अगेन विल हेल्पिंग वर्ब है, लिखी नहीं है, और बी एबल हो गई आपकी मेन वर्ब। अब इसमें देख लो लुटियंस दिल्ली क्या है, छोटी सी हिस्ट्री बता देता हूं मैं। सर एडविन लुटियंस, एक तो इसका सर निकालो पहले, अंग्रेज था ये एडविन लुटियंस, अंग्रेजों का आ, एक आर्किटेक्ट था, है ना। इसने कलकत्ता से दिल्ली में जाकर के दिल्ली को बसाया, समझ गए ना, हमारी कैपिटल को कलकत्ता से दिल्ली लेके आया। 20 साल लगे इसको सब कुछ डिजाइन करने में, पार्लियामेंट की बिल्डिंग, राष्ट्रपति भवन को, सुप्रीम कोर्ट को, हाई कोर्ट को, एमपीओ के बंगलों को, 20 साल इसने डिजाइन किया और बाद में उस दिल्ली को इसने बसाया जो हम आज देखते हैं। मोदी गवर्नमेंट का प्लान है ये एडविन लुटियंस के द्वारा बसाई हुई दिल्ली की सेंट्रल विस्टा स्काईलाइन को चेंज करेंगे, है ना, सारा नया नक्शा बनाएंगे। चलो आगे बढ़े।
कह रहे just weeks ago the housing and urban affairs ministry said the overall cost of redevelopment of Central Vista had not been calculated, but the plan is estimated to run into thousands of crores. इतना ही पढ़ेंगे फिर आगे बढ़ेंगे, लंबा सेंटेंस है। कह रहे जस्ट वीक्स अगो, कुछ हफ्तों पहले ही हमारी इस मिनिस्ट्री ने, इस मंत्रालय ने, housing and urban affairs ministry, ठीक है ना, कह रहे इस मंत्रालय ने ऐसा कहा। अच्छा क्या कहा भाई, कि जो ओवरऑल कॉस्ट है ना, कुल मिला के जो कीमत है इस रीडेवलपमेंट की सेंट्रल विस्टा प्लान के, कह रहे इसको अभी भी कैलकुलेट नहीं किया गया। भाई ये जो भी आपको बताइए 971 करोड़, ये फाइनल नहीं है, ओवरऑल नहीं है, तो ऐसा इस मिनिस्ट्री ने बताया। कह रहे लेकिन ये प्लान जो है ये एस्टिमेटेड है, इसका पूरा अंदाजा हमने लगा लिया है कि ये रन इनटू करेगा हजारों करोड़ रुपए में। अब आगे बढ़ो, कह रहे involving among other things a new central secretariat and offices and residencies of vice president and prime minister. जिस जिस प्लान में इन्वॉल्व होगा, जिस प्लान में शामिल होगा, और दूसरी चीजों में से एक नया सेंट्रल सर्विस सेक्रेटरीट और ऑफिसेस और रेसिडेंस ऑफ हमारे प्राइम मिनिस्टर और वाइस प्रेसिडेंट के, तो ये सब कुछ बनने वाला है, है ना। इन्होंने बोल दिया भाई पता नहीं हमें कितने पैसे लगेंगे, पर एक बात पता है, हजारों करोड़ रुपए हमने सोच लिया इस पर लगाने वाले हैं, लगेंगे ही लगेंगे। चलो सिंपल सेंटेंस, इसको रिपीट नहीं करेंगे, आगे बढ़ते हैं। कह रहे an epochal project time for completion ahead of the 75th anniversary of independence in 2022, it presents a rare moment to involve citizens and build a consensus. कह रहा है एक एपोकल प्रोजेक्ट। अब देखो एपोकल का मतलब क्या होता है, एपोक का मतलब समझो एरा, युग। एपोकल मतलब जिससे एक नए युग की शुरुआत हो, है ना, युगो युगा, युगांतरों वाली चीज को बोलते हैं अपने एपोकल, है ना। कह रहा है एक नए युग की शुरुआत करने वाला प्रोजेक्ट, एक नई एरा की बिगनिंग करने वाला प्रोजेक्ट, जिसको टाइम किया गया है, जिसका पूरा टाइम नापा गया है कंप्लीशन का, और कब से पहले 75वीं सालगिरह के हमारी आज़ादी के, जो 2022 में होगी, है ना। तो 2022 के 15 अगस्त से बिल्कुल पहले इसको टाइम किया गया कि ये तैयार होकर के रेडी हो जाए, है ना। कह रहा है इट रिप्रेजेंट्स, इट प्रेजेंट्स, ये प्रोजेक्ट हमें प्रेजेंट करता है एक रेयर मोमेंट को, एक अनोखी मोमेंट को, जो कि है इन्वॉल्व करने वाली सिटीजन्स को, सभी नागरिकों को, और बिल्ड करने वाली एक कंसेंसस को, एक आम सहमति को तैयार करने वाली है। इस बिल्डिंग को देख के किसको मजा नहीं आएगा। 2022 में जब हम, हम इसको टीवी पे देखेंगे, इतनी शानदार बिल्डिंग बनी होगी, तो सारे सिटीजन्स इसमें इन्वॉल्व होंगे और सबकी आम सहमति कंसेंसस यही होने वाली है कि बिल्डिंग बहुत अच्छी है, है ना। कंसेंसस आप जानते हैं, अकॉर्ड बोलते हैं, सहमति बोलते हैं, यूनानिमिटी बोलते हैं, सब इसके सिनोनिम है। एपोकल का मतलब आपने देख लिया है ना, एक युग की शुरुआत करने वाला कोई पॉइंट।
कह रहा but the government is now pressing ahead at a cheerless time when the country remains dismayed over a slowing economy and the double blow of the COVID-19 pandemic. कह रहे लेकिन जो सरकार है ना अब प्रेस अहेड कर रही है, अब जबरदस्ती जोर जोर जबरदस्ती कर रही है। प्रेस अहेड करने का मतलब होता है किसी चीज को धक्का मार के आगे ले जाना। कह रहे लेकिन सरकार जबरदस्ती आगे ले जा रही है इस प्रोजेक्ट को एक ऐसे वक्त पे जो है चीयरलेस, जिसमें कोई भी चीयर नहीं है, कोई भी उत्साह, कोई भी खुशी हमें नहीं है। अच्छा कौन सा वक्त है? जब कंट्री अभी बनी हुई है डिसमेड, जब कंट्री अभी बनी हुई है बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड, बहुत ही डरी हुई, और कब? एक स्लोइंग इकोनॉमी के ऊपर और दुगनी ब्लो के ऊपर, दुगने प्रहार के ऊपर जो है कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक का। तो कह रहे वैसे कोविड है, सबको डर लगा हुआ है कोविड का, इकॉनमी जो है वो पानी के अंदर है, एक बिल्कुल चीयरलेस टाइम है। इस टाइम सरकार जो रट लगा के बैठी है कि मैं तो बिल्डिंग बनाऊंगी, है ना। तो कह रहे सरकार बड़ा अच्छा काम कर रही है, लेकिन एक गलत वक्त पे कर रही है, जब सब लोग ऑलरेडी पैसे की तंगी से और कोविड के कारण डरे हुए हैं, डिसमेड हैं, परेशान हैं। समझ गए? अब इसमें देखने वाले वर्ड्स देख लेना। चीयरलेस तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, आईपीएल देखते हो तो चीयर लीडर देखी होगी आपने, वो चीयर लीडर चीयर को बताती है ना, जॉय को। अब चीयरलेस का मतलब है नो चीयर लीडर्स, है ना, नो जॉय। अब डिसमेड वर्ड को देख लेना, एक बहुत अच्छा वर्ड बताऊंगा इससे और पहले ये वर्ड देख लो, डिसमेड, है ना, ऐसी चीज जो फुल ऑफ फियर हो, फ्रस्ट्रेशन हो, डिसअपॉइंटमेंट हो। हर चीज जिसमें डर हो, फ्रस्ट्रेशन हो, डिसअपॉइंटमेंट हो, उसको कहते हैं डिसमेड। बहुत अच्छा वर्ड है, चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है it is reasonable to assume that even with a strong revival of the economy in a post COVID era the debilitation can not be easily overcome. कह रहे बहुत ही रीजनेबल है इस चीज़ को अज्यूम करना, बहुत ही तार्किक है, बहुत ही लॉजिक भरा है इस चीज़ को अगर अपने मान लेते हैं दैट वो ये कि यहाँ तक कि एक स्ट्रॉन्ग रिवाइवल के साथ, यहाँ तक कि एक बहुत ही तेजी से रिवाइवल के साथ हमारी इकॉनमी में पोस्ट वैक्सीन एरा के अंदर, वैक्सीन के आ, जा, आ जाने के बाद के युग के अंदर, कह रहे यहाँ तक कि उसके बाद भी जो डेबिलिटेशन है ना, जो वीकनेस है, उसको इजीली ओवरकम नहीं किया जा सकता। आज जितने कमजोर कगार पे हम खड़े हैं उसको आप छह महीने साल के अंदर सही नहीं कर सकते। तो कह रहे बिल्कुल रीजनेबल है इस बात को मानना कि छह महीने साल में कुछ नहीं होगा वैक्सीन आने के बाद भी। डेबिलिटेशन आप जानते हैं, वीकनेस हो, फटीग हो, इनर्वेशन हो। इनर्वेशन मतलब आपके अंदर की कमजोरी, इनर्वेशन। चलिए आगे बढ़े। कह रहे थे government's interventions so far have largely been to encourage private consumption and modest revival of businesses, while its own consumption expenditure during the first half of the year has been below that of the corresponding period in the previous year. लंबा सेंटेंस है, इसमें ग्रामर रूल भी है, अच्छे से समझना।
कह रहे सरकार का जो इंटरवेंशन है, सरकार के जो कदम है, जो दखल अंदाजियां सरकार ने अभी तक किए हैं, है ना, इंटरवेंशंस सो फार अभी तक, कह रहे वो मोटे तौर पे रहे हैं एनकरेज करने वाले प्राइवेट कंजम्पशन को, आपकी और मेरी जेब से पैसा खर्चवाने वाले रहे हैं, है ना, प्राइवेट कंजम्पशन को एनकरेज करने वाले हैं। और किसको भाई, मॉडेस्ट रिवाइवल ऑफ बिजनेसेस को, बिजनेसेस में फिर से जान आने आए, मॉडेस्ट सी आए भले ही, ऐसी जान को एनकरेज करने वाले हैं। कह रहे जबकि वाइल, जबकि इसका खुद का जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है ना, इसका खुद का जो खर्चे का एक्सपेंडिचर है, और कब, first half of the year में, पहली छमाही में, वो हैज बीन रहा है और बिलो नीचे, और किससे नीचे, that of corresponding period in the previous year, previous year के उसी समकक्ष पीरियड से, उसी समकक्ष करस्पॉन्डिंग पीरियड के दैट से, है ना, दैट यहाँ पे एक्सपेंडिचर को बता रहा है। तो कह रहे हैं प्राइवेट कंजम्पशन को एक खूब बूस्ट दे रहे हैं, बिजनेसेस में एक्टिविटी ला रहे हैं, लेकिन इनका जो खुद का खर्चा है ना, वो पिछली छमाही से अगर आप कंपेयर करें तो उसके खर्चे से बहुत ही कम है। समझ गए सेंटेंस में क्या कहना चाह रहा है, ये अगले सेंटेंस में बताएगा, कम है ज़्यादा है क्यों ज़्यादा है। अब आप इसमें वर्ड्स देखो और ग्रामर रूल देखो, है ना। वैसे तो सब्जेक्ट वो पकड़ लेना तो सारा सिंपल सेंटेंस है ये। देखो इट्स ऑन, बार बार बताता हूँ मैं, ध्यान खींचता हूँ, ऑन से पहले पॉजेसिव आएगा तो यहाँ पे इट्स आना लाजमी है। अगर इस इट्स को निकाल दूं बन गया एक नंबर की एरर, है ना। ध्यान रखें possessive noun possessive adjective on से पहले जरूर आएगा। अब देखो ग्रामर रूल क्या कहता है, ये भी हम कई बार कर चुके हैं, आज रिपीट करने वाले हैं। सब लोग, सबके सब लोग दोनों सेंटेंस को पहले कोशिश करो सही करने की, फिर मैं आपको करवाता हूं। चलो, my salary is lower than you, मेरी सैलरी तुमसे कम है, कोई दिक्कत नहीं। Cars of BMW are safer and more reliable than Audi, BMW की कारें ज़्यादा सेफ और ज़्यादा भरोसेमंद है ऑडी के मुकाबले, कोई बात नहीं। दिक्कत क्या है, मेरी सैलरी तुमसे कम है। अरे तुम, तुम्हारी कोई क्वांटिटी है क्या? तुम कोई, मान लो मेरी सैलरी पंद्रह हज़ार है, तुम क्या बारह हज़ार हो क्या? तुमसे कम नहीं हो सकती, तुम इंसान हो, मेरी सैलरी पैसे में जो है जो है मेजर होती है। अगर दो चीज़ों को आपको कंपेयर करना है ना तो वो एक जैसी होनी चाहिए। मेरी सैलरी तुमसे कम नहीं है, मेरी सैलरी तुम्हारी सैलरी से कम है। समझ गए ना? तो मुझे कैसे लिखना चाहिए, my salary is lower than than your salary. समझ गए? माय सैलरी का कंपैरिजन हो गया किससे, योर सैलरी से। अब ध्यान देना, मान लो माय सैलरी को मैं यूं लिख दूं, the salary, the salary of mine, समझ रहे हो, बात वही है, बात बिल्कुल वैसे की वैसी ही है। माय सैलरी की जगह लिखा मैंने द सैलरी ऑफ माइन, तो सामने क्या आना चाहिए, then, then the salary, the salary of yours. समझ गए ना। इस तरीके से ये आप कंपैरिजन करेंगे, पर दोनों तरफ एक जैसी स्ट्रक्चर रहनी चाहिए। यहाँ पे माय सैलरी लिखा तो वहां पे योर सैलरी लिख दो, यहाँ पे द सैलरी ऑफ माइन लिखा तो वहां पे द सैलरी ऑफ योर्स लिख दो। इसको बोलते हैं पैरेललिज्म, है ना, दोनों तरफ पैरेलल काम होना चाहिए। अब ध्यान दो, अगर मैं ऐसा करूं इस केस के अंदर मैं यहाँ पे सैलरी और सैलरी दो बार सैलरी को लिख रहा हूं, तो उसका एक इलाज है। सैलरी को यहां लिखने के बाद दूसरी जगह लिख दो देन दैट। अब ये दैट क्या बता रहा है, अपने आप से ये पिछले वाले सैलरी वर्ड को रिपीट होने से बचा रहा है, है ना। यहाँ पे दैट से हमें पता लगा कि सैलरी को हमने यहाँ पे रिपीट कर दिया है बिना लिखे। तो ये होती है दैट वाली एरर, है ना। यहाँ पे अगर आप पेपर में देगा ना तो दैट निकाल के देगा, देन, देन योर्स लिख के देगा, आपको लिखना है देन दैट ऑफ योर्स। चलो अब अगले सेंटेंस को देखो, cars of BMW are safer and more reliable, again वही बात, देन ऑडी, तो ऑडी से नहीं, then the cars of Audi. तो कार्स का कार से कंपैरिजन हो तो वहां पे भी कार्स ऑफ बीएमडब्ल्यू, यहाँ पे कार्स ऑफ ऑडी। अब दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है यहाँ पे कार्स फिर से आ गया, तो क्या करना है, सर ने बताया था दैट लगा दो, है ना, ध्यान देना। दैट लगा था सिंगुलर के लिए सैलरी, लेकिन यहाँ पे कार्स है, प्लूरल है, देखो वर्ब भी प्लूरल है ये, है ना, आर लगा हुआ है। अगर प्लूरल वर्ब है, प्लूरल सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे दैट नहीं, यहाँ पे इसकी प्लूरल फॉर्म आएगी दोज. समझ गए। तो कहीं पे दैट आएगा, कहीं पे दोज आएगा, ये आपको देखना पड़ेगा दैट या दोज किसके लिए लगाया जा रहा है। सिंगुलर है तो दैट लगाना, अगर प्लूरल है तो दोज लगाना। तो यहाँ पे इसलिए दैट आया है, देखो वहां के एक्सपेंडिचर को इस एक्सपेंडिचर से कंपेयर कर रहे हैं, सिंगुलर है दैट लगाया। आगे बढ़े, क्विज में यूज होगा ये वाला कॉन्सेप्ट है ना, अच्छा कॉन्सेप्ट है। कह रहे this in fact in short the persistence of significant GDP contraction. कह रहे ये चीज ने ना वास्तव में इन इफेक्ट असरदार तौर पे इन इफेक्ट पक्का कर दिया, और किसको, लगातार बने रहने को, परसिस्टेंस को, बहुत ही बड़े जीडीपी में कॉन्ट्रैक्शन को। कह रहे सरकार ने खुद खर्चा नहीं किया ना, इसकी वजह से जीडीपी में बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्शन इस साल रहा है। इन इफेक्ट इसने इंश्योर किया है इस चीज को। कॉन्ट्रैक्शन होती है कमी, परसिस्टेंस होता है किसी चीज का बने रहना। बने रहने के लिए अपने पास बहुत सारे वर्ड्स हैं, endurance, tenacity, perseverance and steadfastness. ये लास्ट वाले दोनों वर्ड्स देखना किसी चीज के बने रहने को बताते हैं, है ना। चलो कह रहा है even on the question of the free COVID nineteen vaccine the government has been prevaricating with no assurance of universal vaccination.
इतने अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं ना आज, मजा आएगा आपको ये वोकैब अगर आपने सारी याद की तो, है ना। कह रहे यहाँ तक कि ऑन पर, ऑन मतलब ऊपर, अच्छा किसके ऊपर, सवाल के ऊपर। सवाल किसका, मुफ्त की कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का। कह रहे यहाँ तक कि फ्री की वैक्सीन के सवाल पे भी ना सरकार जो है प्रीवेरिकेट कर रही है, सरकार जानबूझ करके इधर उधर की बातें कर रही है बिना किसी एश्योरेंस के, जो है यूनिवर्सल वैक्सीनेशन की, है ना। यूनिवर्सल वैक्सीनेशन मतलब सबका फ्री में वैक्सीनेशन। तो कह रहा है अगर फ्री वैक्सीन की बात हो तो बिहार में तो उन्होंने बोल दिया, लेकिन अब जब इलेक्शन हो गए, अब इनसे पूछते हो तो सरकार प्रीवेरिकेट करती है, इस सरकार जो है ये इस बात को गोल गोल घुमा रही है। प्रीवेरिकेट का मतलब होता है गोल गोल घुमाना। इस वर्ड को याद कैसे किया जाए, प्री मतलब पहले से ही, वेरिकेट मतलब वैरायटी ले आना। आपने पहले से ही वेरिएशन लाने का मन बना लिया है, आपने सामने वाले को घुमाना है, सीधी बात तो करनी नहीं, तो आप पहले कुछ और बोलोगे, फिर कुछ और बोलोगे, फिर कुछ और बोलोगे, है ना, घुमाने का प्लान है आपका। तो आप पहले से ही वेरिएशन लाने का सोच के बैठे हो, मेरी बात को मैं सीधा नहीं करूंगा, घुमा घुमा के करूंगा। ऐसे ही बना है वर्ड वास्तव में, है ना। प्री वेरिकेट को आप ऐसे याद करें। इसको आप मिस स्पीक भी बोलते हैं, गलत तरीके से स्पीक करना किसी चीज को, और आप बोलते हैं डिसीव बाय इक्विवोकेशन, धुंधली बात करके, अनक्लियर बात करके किसी को डिसीव करना, किसी को धोखा देना। ये प्री वेरिकेट के दोनों सिनोनिम्स हैं। इसके लिए एक इडियम भी अपने पास, beat about the bush. Beat about the bush को बीट अराउंड द बुश भी बोलते हैं, दोनों एक ही इडियम्स हैं, दोनों को अलग अलग मत समझना। दोनों का मतलब है इधर उधर की गोलमोल करना, सही मुद्दे पे ना आना ना, बीट अराउंड द बुश करना, सही मुद्दे पे ना आना। चलो आगे बढ़ते हैं। खजाना है आज वो कैप का, अगर ध्यान से आप लो तो। कर with concerns over allocation of resources, it can not be anyone's case that shining new central central vista structures will add to the lustre of an independence jubilee. करे विद के साथ ही, कंसर्न्स के साथ ही, चिंताओं के साथ ही, जो है एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज के, जो है संसाधनों के इस्तेमाल के, है ना। कह रहे संसाधनों के, रिसोर्सेज के, पैसे के इस्तेमाल के कंसर्न्स के साथ ही, कह रहे ये किसी को भी दुख देने वाली चीज नहीं होगी। It can not be anyone's case, ये मैं अभी आपको समझाऊंगा। कह रहे ये चीज किसी को भी दुख नहीं देगी, दैट वो ये की कि जो शाइन करती हुई नई जो सेंट्रल विस्टा स्ट्रक्चर्स हैं, ये जो नई नई बिल्डिंग्स हैं, ये ऐड टू करेंगी, ये बढ़ा देंगी लस्टर को, शाइन को, ग्लो को, हमारी इंडिपेंडेंस जुबली के, हमारी स्वतंत्रता की सालगिरह के। कह रहे चाहे कितने भी कंसर्न्स हो रिसोर्सेज पे, किसी का भी ये दुख नहीं है कि अगर जो पैसा हम इस पर लगाएंगे वो पैसे से हमारी इंडिपेंडेंस की जो सालगिरह है उसके लस्टर में कोई कमी आएगी या वो बढ़ेगा तो किसी को दुख होगा, है ना। सबको यही लग रहा है कि भले ही हमारा लस्टर बढ़े, अच्छी चीज़ है, हमें इसमें कोई दुख की बात नहीं है, है ना। अब इस सेंटेंस में देखने वाली चीज़ देखो, आपके लिए एक फ्रेज आया है, to be on anyone's case. यहाँ पे ऑन होना चाहिए था, पहली चीज़ तो ये, बीच में ऑन नहीं लगाने से सेंटेंस गलत है। इस फ्रेजल वर्ब को देखें, इस फ्रेज को, to be on someone's case, है ना, to be on someone's case ऐसा लिखें। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी को परेशान करना, हरास करना। Her boss has been on her case whole past week for completion of the report. उसके बॉस ने उसकी नाक में दम किया हुआ पिछले एक वीक से रिपोर्ट को पूरा करवाने के लिए। I don't want to be on your case but I want my money back now. मैं आपकी नाक में दम नहीं करना चाहता, लेकिन मुझे मेरे पैसे अभी चाहिए। समझ गए ना? जब भी आप किसी के ऑन योर केस होंगे, किसी के भी केस पे होंगे, आप उसकी छाती पे सवार होंगे, ऐसा समझ ले, है ना। To be on her case का मतलब है to be on her throat. तो किसी की गर्दन पे सवार होते हैं आप परेशान करने के लिए, हरास करने के लिए। तो कह रहे चाहे कितने भी पैसे लगे, किसी को बुरा नहीं लग रहा कि हमारी इंडिपेंडेंस जुबली की शान शौकत में ये बढ़ जाएगा तो गलत होगा, है ना। सबको, सबके लिए, किसी के लिए भी ये, किसी के भी ऑन केस नहीं है, किसी के भी परेशान होने वाली बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं, इस स्ट्रक्चर को देख लेना अच्छे से, है ना। कह रहे there are also indications that the centre's PWD is trying to modify the overall redevelopment plan on the go, introducing changes piecemeal after getting approvals which the expert appraisal committee has frowned upon. लंबा सेंटेंस है। कह रहे वहां पे ये भी इंडिकेशंस हैं, ये भी साइंस हमें मिले हैं, दैट वो ये कि, कि सेंटर का जो पीडब्ल्यूडी है, सेंटर का जो बिल्डिंग रोल बन-, रोड बनाने वाला जो, अ, डिपार्टमेंट है, कह रहे वो ट्राई कर रहा है कि वो मॉडिफाई कर ले पूरे रीडेवलपमेंट प्लान को, पूरे प्लान के नक्शे को, और कैसे मॉडिफाई करे, ऑन द गो, बीच बीच में। ऑन द गो का मतलब क्या है, अभी प्लान बन रहा है, बार बार बीच में मॉडिफाई कर रहा है ना सेंटर का पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट। ऐसे इंडिकेशन भी हमें मिले हैं। अच्छा, ये कर कैसे रहा है, इंट्रोड्यूस करते हुए चेंजेस को piece by piece, piece meal का मतलब है थोड़ा थोड़ा करके, कह रहे इंट्रोड्यूस करते हुए बदलावों को थोड़ा थोड़ा करके, और कैसे, अप्रूवल्स को गेट करके। अच्छा, कौन सी अप्रूवल है, कह रहे जिनको एक्सपर्ट कमेटी ने डिसअप्रूव कर दिया है, हैज फ्राउंड अपॉन, जिन पे उन्होंने अपना गुस्सा भी दिखाया है। तो हो क्या रहा है, जो पहले प्लान बनवाया ना आर्किटेक्चर से, आर्किटेक्ट से, इंजीनियर से, उस प्लान को थोड़ा थोड़ा करके खुद ही चेंज कर रहे हैं, है ना। सेंटर का पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट चेंज कर रहा है धीमे धीमे, ताकि किसी को पता ना लगे। और कैसे करता है, छोटा सा चेंज करता है ऑन द गो। आज सुबह कुछ कर देगा, कल शाम में कुछ कर देगा, पीस मील कर रहा है छोटे छोटे टुकड़े करके, और फिर उसकी अप्रूवल ले लेता है हमारे जो है होम मिनिस्ट्री से या हमारे जो है बाबू मंत्रियों से। कह रहा है इसके ऊपर एक एक्सपर्ट अप्रेजल कमेटी है, उसने फ्रॉन अपॉन भी किया, उसने इनको चेताया भी है कि ये गलत काम कर रहे हो आप, लोगों को धोखा दे रहे हो। समझ गए सेंटेंस को? अब देखो इसमें देखने वाली चीज, ऑन द गो, इसके दो मतलब होते हैं। आप बहुत बिजी होते हैं तब भी ऑन द गो होते हैं, और कोई चीज अंडर डेवलपमेंट होती है तब भी ऑन द गो होती है। I was on the go whole day and feeling tired, यहाँ पे एम लिख देता हूँ, है ना, एंड एम फीलिंग टायर्ड।
मैं पूरा दिन ऑन द गो था, बहुत ही बिजी था और अभी टायर्ड फील कर रहा हूं, अभी थका हुआ फील कर रहा हूं, ठीक है ना। ऑन द गो मतलब है यहाँ पे वेरी बिजी। लेकिन अगले में देखो, he has at least two other projects on the go, उसके पास कम से कम दो और प्रोजेक्ट्स हैं। अब देखो बिजी नहीं है प्रोजेक्ट्स, वो अंडर डेवलपमेंट है, है ना, वो अभी तैयार हो रहे हैं। तो उसके कम से कम दो और प्रोजेक्ट्स हैं जो अभी तैयार हो रहे हैं, अंडर डेवलपमेंट है। एक ही फ्रेज दो तरीके से काम होगा, दोनों तरीके आपके सामने हैं। आपको मैंने पूरा मसाला दे दिया, इसको याद रख सको तो बहुत अच्छा है आपके लिए, है ना। स्क्रीनशॉट ले लो इनका दोनों का। चलो आगे बढ़ते हैं। आप लोग सोचते होंगे सर ये इतना सारा कैसे कर पाएंगे हम, है ना। पीस बाय पीस करो। मैंने भी कभी सीखा था, आपसे शेयर कर रहा हूँ आज, आप भी सीख सकते हो, कल आप भी किसी से शेयर करोगे। ये जो काम तुम 2020 में कर रहे हो ना, मैं 2010-11 में कर चुका हूँ। मैं ऐसा ही करता था रातों में बैठ करके, तब इंटरनेट नहीं होता था, तब एक डिक्शनरी होती थी, है ना, उसको खोल खोल के पढ़ता था मैं। आप भी कर सकते हो, कोई भी कर सकता है, सिर्फ इतना ही है मेरा कहना आपको। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहे फ्रॉन अपॉन होता है किसी पे भौहें चढ़ा लेना। फ्रॉन अपॉन करने का मतलब है जब आप डिसअप्रूव करते हो ना तो आपकी आईब्रो ऊंची हो जाती है, तो आप उसको कहते हैं फ्रॉन अपॉन करना या किसी पे भौहें चढ़ाना या किसी चीज को डिसअप्रूव करना। कह रहा है in a year of unprecedented distress therefore what is seen as grand may appear grandiose to stricken citizens who need every rupee to stabilize their lives. इस सेंटेंस में बहुत लोगों की जिंदगी आ जाएंगी, है ना, एक सेंटेंस के अंदर। ध्यान से देखो, कह रहे एक ऐसे साल में जो है अनप्रेसिडेंटेड डिस्ट्रेस का, इतनी ज़्यादा डिस्ट्रेस का, इतनी ज़्यादा एंग्जाइटी का, इतनी परेशानी का जो अनप्रेसिडेंटेड है, जिसका कोई हमने अभी तक मिसाल देखी नहीं है, ऐ-, ऐसे एक साल के अंदर हुआ क्या? कह रहा है इसलिए जो चीज़ को ग्रैंड की तरह देखा जा रहा है ना, जो चीज़ को भव्य की तरह देखा जा रहा है, जश्न की तरह देखा जा रहा है, कह रहा मे अपीयर, हो सकता है वो अपीयर हो बिना बात की शानो शौकत, ग्रैंडियोस, और किन के लिए? चोट खाए हुए सिटीजन्स के लिए। अच्छा, कौन सिटीजन्स हैं ये? जिनको जरूरत है हर रुपए की, ताकि वो संतुलन में ला पाए अपनी जिंदगियों को। कह रहे जो आदमी की नौकरी चली गई, जो घर में भूखा बैठा है, जिसके पास काम नहीं है, आपके लिए वो बड़ी बड़ी ग्रैंड बातें होंगी, ये बिल्डिंग बनाना है ना, शानो शौकत। कह रहा उसके लिए ग्रैंड हो जाए, चकाचौंध है, उसके लिए सिर्फ फिजूल खर्ची है, जिसके जेब में पैसा नहीं है या जिसके पेट में खाना नहीं है। समझ गए ना? स्ट्रिकन का मतलब है चोट खाया हुआ, स्ट्राइक, जिस, जिसके ऊपर स्ट्राइक हुआ है वही स्ट्रिकन है, वो याद होगा आपको। प्रूवन, स्ट्रिकन, शॉन, ये सब एडजेक्टिव्स वो हैं जो वर्ब की थर्ड फॉर्म से अलग होते हैं, है ना। करवाया था मैंने दो तीन दिन पहले। ग्रैंडियोस का मतलब बता दिया मैंने आपको, चकाचौंध, एक्स्ट्रावेजेंस बोलते हैं। What is seen as a grand, यहाँ पे ये आपका सब्जेक्ट है एज अ नाउन क्लॉज। चलो आगे बढ़ते हैं।
कह रहे they would be justified in asking the government why the house can not be beautified after essential repairs have been made to render it safe. बिल्कुल सही बात है। कह रहे वो जस्टिफाइड होंगे, वो बिल्कुल सही होंगे इस चीज़ को पूछने में सरकार को, क्यों तुम्हारे पुराने वाले हाउस को तुम ब्यूटीफाई नहीं कर सकते, क्यों पुराने वाले को तुम सजा नहीं सकते एसेंशियल रिपेयर करने के बाद, इसको सेफ बनाने के बाद। कह रहा आप एसेंशियल रिपेयर करवा दो, जरूरी रिपेयर करवा के इसको ब्यूटीफाई कर दो और इसको सेफ बना दो, है ना, रेंडर इट सेफ कर दो, तो आपको नया बनाने की क्या जरूरत है, हमारे पास तो कुछ है नहीं और तुम्हें हजारों करोड़ की बिल्डिंग बनानी है, है ना, हमारे पैसे से। अब इस सेंटेंस को देखना, रेंडर, रेंडर के दो मतलब होते हैं, किसी को कुछ देना या किसी को कुछ बना देना। खबरी पे करवाया हुआ मैंने, है ना, ऐसा कोई मत बोलना सर हम पहली बार सुन रहे हैं, बहुत बार करवाया मैंने एडिटोरियल में भी। She rendered me bad advice, उसने मुझे रेंडर की खराब एडवाइस। यहाँ पे रेंडर का मतलब है देना, है ना, टू गिव। लेकिन अगला सेंटेंस देखो, her advice rendered me helpless, उसकी एडवाइस ने मुझे बना दिया बिल्कुल जो है बेचारा। हेल्पलेस का मतलब होता है मजबूर। तो यहाँ पे तो उसने रेंडर की एडवाइस मुझे दी, यहाँ पे एडवाइस ने मुझे बना दिया मजबूर, है ना। अगर रेंडर के बाद में कोई नाउन प्रोनाउन दिखे और बाद में एडजेक्टिव पढ़ाओ तब मतलब होता है बना देना, अदरवाइज रेंडर का मतलब होता है किसी चीज को कुछ किसी को देना, है ना। चलो एक ही वर्ड दो काम कर रहा है, ध्यान रखना। कह रहा द वीकेस्ट लिंक कहाँ गया, the weakest link exposed by the pandemic is health care and seventy fifth anniversary should be an occasion to guarantee that. कह रहे सबसे जो कमजोर कड़ी है ना, जो इस एक्सपोज की है पेंडेमिक ने, जिसको सबके सामने इस पेंडेमिक ने लेकर के आई है, है ना, कह रहे जो सबसे कमजोर कड़ी है वो है हमारी हेल्थ केयर, हमारी जो है स्वास्थ्य। कह रहे और जो पचहत्तरवीं एनिवर्सरी है ना, वो एक ओकेजन होना चाहिए इस चीज़ को गारंटी करने का। कह रहा नहीं चाहिए हमें बिल्डिंग पचहत्तरवीं एनिवर्सरी पे, उससे पहले सबको हॉस्पिटल्स, सबको दवा, सबको इलाज की गारंटी दो, है ना, वो ज़्यादा ज़रूरी है ऐसे खर्चे से, है ना। कह रहा new parliament could then be built to celebrate such an achievement. कह रहा फिर एक पार्लियामेंट बनाओ इस अचीवमेंट को सेलिब्रेट करने के लिए कि देश में सबके पास हेल्थ केयर है, सबके पास दवा है, सबके पास डॉक्टर है, इस अचीवमेंट को सेलिब्रेट करेंगे एक नई बिल्डिंग बना करके। समझ गए? चलो बढ़ते हैं क्विज की तरफ। ये अपना क्विज है आज का। अ, एक शेयर और एक लाइक they देना वीडियो को, आपके शेयर्स और लाइक से बहुत फ़ायदा मिलता है इन वीडियोस को, है ना। अपने दोस्तों से दो जो पढ़ते हैं इंग्लिश में कमज़ोर हैं, है ना। अ, मैं सबसे पहले ये शुरू करूंगा इजी वाले से। आपने जो वोकैब सीखी वो सारी इसमें आ जाएगी, है ना। मैं आपसे पूछ रहा हूँ करेक्ट मीनिंग बताओ इस फ्रेज का, to be on someone's case, to be on someone's case. अब इसका मीनिंग क्या होगा भाई?
आपको मैंने बताया था किसी के केस पे होंगे तो उसी गर्दन पे सवार होंगे, है ना। तो देखो to be on the go इसका मतलब होता है किसी को, to be on the go का मतलब होता है बहुत बिजी होना, है ना, या अंडर डेवलपमेंट होना। तो ऑन द गो से इसका कोई कनेक्शन नहीं है, be on someone's case. To be very busy ये तो on the go, on the go का ही सिनोनिम है, है ना, इसका भी कोई कनेक्शन नहीं है, तो बी भी आपका आंसर नहीं है। टू इरिटेट ये बिल्कुल ठीक है, किसी की गर्दन पे सवार होना, किसी को इरिटेट करना, किसी को चिढ़ाना, सी आपका आंसर हो गया। और डी का मतलब क्या होता है, एपोकल का मतलब होता है ऐसी चीज जो एक नए युग की शुरुआत करे, तो डी इसका आंसर नहीं है। सी आपका आंसर है किसी को इरिटेट करना, to be on someone's case. अब दूसरा देखो, ये मैंने आपसे कमेंट्स में डालने के लिए बोला भी था, ट्राई नहीं किया तो कर लेना, अब मैं आपको करवा रहा हूँ। द एक्सेस, अब यहाँ पे कुछ डालोगे, cheap capital has given the company access, फिर यहाँ पे कुछ डालोगे टू अ ह्यूज मार्केट। मैं काम करता हूँ, सब्जेक्ट वर्ब मार्क कर देता हूँ पहले। यहाँ पे एक्सेस आपका सब्जेक्ट है, हैज गिवन आपकी वर्ब है, इसको मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ। चलो यहाँ पे देखो द एक्सेस आपका सब्जेक्ट है, नाउन की तरह काम करेगा। अगर ये नाउन की तरह काम करेगा तो उसके बाद में टू आएगा। अगर टू आएगा तो या तो डी आपका आंसर है, या तो डी आपका आंसर है, या सी आपका आंसर है, ठीक है ना। एक्सेस के बाद में टू आएगा जब जब एक्सेस नाउन होता है। तो access to cheap capital has given the company, again देखो कंपनी को दिया है एक्सेस, अगेन एक्सेस यहाँ पे एक नाउन की तरह काम कर रहा है, फिर से आपको टू चाहिए, लेकिन ये टू मैंने गलती से लगा बैठा हूँ, एक्चुअली मुझे नहीं लगाना था। अगर इस टू को आप मान लें तो डी आपका आंसर है, कोई प्रिपोजिशन नहीं आएगी। अगर इस टू को आप मान लें तो डी आपका आंसर है, अगर इस टू को आप ना माने तो सी आपका आंसर है, ठीक है ना। जिन लोगों को गलती पकड़ में आ गई उन्होंने सी लिखा होगा तो ठीक है। अगर आपको टू लगता है यहाँ पे लगा हुआ है तो नो प्रेपोजिशन आना चाहिए, डी आपका आंसर होना चाहिए। चलो फर्स्ट वाले पे आ जाओ, ये सबसे टेढ़ा है, ध्यान देना। कैटल ऑफ ऑन या our own are more productive than that या दोस ऑफ द यूएसए। सबसे पहली चीज यहाँ पे अवर ऑन ही आएगा। हम कहना क्या चाह रहे हैं, जो मवेशी हैं हमारे खुद के वो ज़्यादा प्रोडक्टिव हैं मवेशी जो हैं यूएसए के, तो यूएसए के मवेशियों से हमारे मवेशी ज़्यादा प्रोडक्टिव हैं। तो अवर ओन आता है, आपको पता है ऑन से पहले पॉजेसिव जरूरी है, तो या तो ए आपका आंसर है या सी आपका आंसर है, बात खत्म होगी। अब ध्यान देना, कैटल के लिए यहाँ पे एक दूसरी वर्ब आएगी, है ना, दोज या दैट में से एक आएगा। अगर कैटल आपको सिंगुलर लगेगा तो आप यहाँ पे लगा करके आ जाओगे दैट, जो कि होगा गलत। कई ऐसे नाउन्स हैं इंग्लिश में, मैंने आपको नाउन चैप्टर में करवाए हैं, जो कि देखने में लगते हैं सिंगुलर लेकिन होते हैं हमेशा प्लूरल। कैटन है, वर्मिन है, ये सब के सब नाउन्स हमेशा प्लूरल होते हैं, देखने में सिंगुलर होते हैं। तो यहाँ पे दैट नहीं बल्कि यहाँ पे आना चाहिए दोस। अगर ध्यान से देखो तो सी मेरा आंसर है, ना कि ए। एक और हिंट भी थी, कैटल के लिए मैंने वर्ब लगाई है आर, आप यहाँ से ही पकड़ सकते थे। कैटल को मैंने आर वर्ब लगा के प्लूरल वर्ब दी है क्योंकि कैटल एक प्लूरल नाउन होता है। तो चाहे आप यहाँ से पकड़ लो, चाहे आपको याद हो, यहाँ पे दैट नहीं बल्कि दोज आएगा कैटल के लिए प्लूरल जो अपने प्रोनाउन को यूज करेंगे। मुलाकात लूंगा अगली वीडियो में। एक शेयर और एक लाइक देना। टाइम अपना फिक्स है रूटीन में, इसी वक्त करेंगे रोज वीडियोस को। इजाज़त दे मुझे अगली वीडियो तक के लिए, तब तक के लिए साइनिंग आउट।